Hello everyone, welcome to cook with Seema. तो आज मैं आपके लिए काफ़ी फेमस और एक्सट्रीमली डिलीशियस छोले की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे कि मैं बहुत आसान तरीके से बनाने वाली हूँ और इस तरह से बनाने से आपके छोले बिल्कुल मार्केट स्टाइल बन के तैयार होते हैं। तो चलिए इस स्वादिष्ट सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक पोटली तैयार करेंगे। उसके लिए एक मलमल के कपड़े पर दो चम्मच चाय की पत्ती और कुछ खड़े मसाले। खड़े मसालों में एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, चार लौंग, दो मोटी इलायची, चार हरी इलायची और थोड़े से जावित्री को हम ऐड करेंगे और इन सबको हम बांधकर एक पोटली तैयार करेंगे। इस तैयार की हुई पोटली को जब हम चने के साथ डाल के बॉयल करते हैं तो चने में काफ़ी अच्छा फ्लेवर ऐड हो जाता है और चाय पत्ती डालने से उसमें काफ़ी अच्छा ब्लैक कलर भी ऐड हो जाता है, जिससे कि छोले बिल्कुल मार्केट स्टाइल बन के तैयार होंगे। तो यहाँ मैंने प्रेशर कुकर ले लिया है और ये ढाई सौ ग्राम काबुली चने को मैंने छः से आठ घंटे के लिए भिगो के रख दिया था। तब इस चने को हम प्रेशर कुकर में डाल देंगे और इसके साथ ही तैयार की हुई मसाले की पोटली हम डाल देंगे। और एक कप छोले के लिए यहाँ मैं तीन कप पानी यूज कर रही हूँ। पानी आप थोड़ी कम या ज़्यादा ले सकते हैं। और इसके साथ ही इसमें एक चम्मच हम नमक ऐड कर देंगे और प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद कर कर इसे हम बॉयल होने के लिए रख देंगे। तो इसे चार से पाँच सीटी तक हमें बॉयल करना है। तो छोले में ये पांचवी सीटी लग गई है। अब गैस का फ्लेम मैं बंद कर दूंगी और अपने आप इसका प्रेशर मैं निकलने दूंगी। तो कुकर से प्रेशर निकल गया है। तो एक बार कुकर का ढक्कन खोलकर अब हम इस मसाले की पोटली को अलग कर देंगे, क्योंकि इसका काम हो गया है। और छोले को हम चेक कर लेंगे। तो काफ़ी आसानी से मैश हो रहा है, तो इसका मतलब चना बिल्कुल अच्छी तरह से पक गया है। तो इसे हम साइड हटा के रख लेंगे और इसके लिए मसाला तैयार करेंगे। मसाला तैयार करने के लिए यहाँ मैंने तीन मीडियम साइज़ के प्याज लिया है, जिनको हम बारीक चॉप कर लेंगे, और तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं। इसके साथ ही दस से बारह लहसुन की कलियां और डेढ़ इंच अदरक का टुकड़ा लिया है। तो टमाटर, अदरक और लहसुन को हम एक साथ ग्राइंड करके इसका फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। और यहाँ मैंने दो हरी मिर्च को स्लिट करके ले लिया है और एक इंच अदरक को मैंने जुलियंस में काट लिया है और दो बड़े चम्मच कटा हुआ हरा धनिया। अब खड़े मसालों में यहाँ मैं दो चम्मच छोले मसाला ले रही हूँ, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच अनारदाना पाउडर ले रही हूँ और एक चम्मच गरम मसाला पाउडर और तेल। सबसे पहले हम गरम कढ़ाई में तीन बड़े चम्मच तेल ऐड करेंगे और तेल हमारा जैसे ही गरम होता है उसमें एक चम्मच जीरा ऐड कर देंगे। जीरा स्प्लटर होने लगा है तो इसमें अब हम बारीक कटा हुआ प्याज डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे और प्याज को हमें मीडियम फ्लेम पर ब्राउन होने तक भुनना है। मीडियम फ्लेम पर प्याज को भुनने से ये काफ़ी अच्छे से पक जाता है और जब इसे में की हम ग्रेवी बनाते हैं तो काफ़ी अच्छी ग्रेवी बनके तैयार होती है।
तो चार से पाँच मिनट भुनने के बाद प्याज हमारा ब्राउन हो गया है। तो इस स्टेज पर यहाँ मैं टमाटर और अदरक लहसुन का पेस्ट तैयार किया था वो ऐड कर देंगे और इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। और टमाटर डालने के बाद इसमें नमक डाल देंगे। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालिए और तैयार किए हुए सूखे मसाले हम इसमें ऐड कर देंगे। और अब इन सबको हमें तब तक भुनना है जब तक कि मसालों से तेल अलग ना होने लगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे और कंटिन्यूअस चलाते हुए इन मसालों को हमें भुनना है। तो इसे भुनते हुए मुझे छः से सात मिनट हो गया है और मसालों ने तेल छोड़ना अलग कर दिया है। तो अब इसमें हम बॉयल किया हुआ चना ऐड कर देंगे, मिक्स कर देंगे। और चनों को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तो जिस पानी में हमने चने बॉयल किया था वही पानी मैं यूज कर रही हूँ। इस पानी को आप डिस्कार्ड नहीं करें क्योंकि इसमें खड़े मसाले के सारे फ्लेवर आ गए हैं और इस पानी से काफ़ी अच्छा कलर भी हमारे छोले में आएगा। तो पानी डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद ढककर इसे हम आठ से दस मिनट तक पका लेंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। तो आठ से दस मिनट पकाने के बाद ढक्कन हटाकर एक बार हम फिर से मिक्स कर लेंगे और इसी समय इसमें हम गरम मसाला ऐड कर देंगे। मसाला डालने के बाद एक बार अच्छे से हम मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद स्पैचुला से हम कुछ छोलों को मैश कर देंगे, तो जिससे काफ़ी अच्छे ग्रेवी बनके तैयार होगी। और मार्केट स्टाइल छोलों की खासियत होती है कि उनमें कुछ छोलों को मैश किए हुए रहते हैं और कुछ ऐसे रहते हैं। छोलों को हमें ज़्यादा मैश नहीं करना है, बस हल्का सा स्पैचुला से प्रेस करते हुए मैश करना है, तो इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर ऐड हो जाता है। और एक बार फिर से ढककर हम दो से ढाई मिनट पका लेंगे, जिससे कि गरम मसाला का फ्लेवर छोलों में अच्छी तरह से ऐड हो जाएगा। तो दो से ढाई मिनट बाद हम ढक्कन हटाकर एक बार मिक्स कर लेंगे। और जैसा कि आप देख रहे हैं काफ़ी अच्छी कंसिस्टेंसी लग रही है छोले की। तब छोले हमारा लगभग बनके तैयार है। तो इसमें हम कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो छोले हमारा अब लगभग बन के तैयार है। ये देखने से ही काफ़ी स्वादिष्ट लग रहा है, पर इसका अभी एक स्टेप और बचा हुआ है तड़का लगाने का। और तड़का डालने के बाद ये और भी ज़्यादा एक्सट्रीमली डिलीशियस हो जाएगा। तो इसे हम एक बड़े बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे जिसमें सर्व करना है हमें।
तो छोलों को मैंने एक बड़े बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है और तड़का लगाने के लिए पैन गरम कर कर उसमें हम एक बड़े चम्मच देसी घी ऐड करेंगे। देसी घी ऐड करने से काफ़ी अच्छा फ्लेवर ऐड हो जाता है छोलों में। और इसके साथ ही इसमें एक चौथाई चम्मच हींग डालकर अदरक और हरी मिर्च हम डाल लेंगे। इसे हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, बस इसे हम आधे से एक मिनट के लिए पका लेंगे घी के साथ। तो गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे और इस तैयार तड़कों को हम छोले के ऊपर पोर करेंगे। तो तड़का पोर करते ही छोले का फ्लेवर काफ़ी गुना बढ़ जाता है और ये देखने से भी काफ़ी टेम्पटिंग लग रहा है, बिल्कुल मार्केट स्टाइल बन के तैयार हो रहा है। तो इस यमी छोले को आप भटूरे के साथ या पूरी के साथ या प्लेन पराठा के साथ सर्व करें, ये काफ़ी टेस्टी बन के तैयार होते हैं। तो I hope आज की ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ बहुत जल्द आपसे ऐसी ही एक नई और इंटरेस्टिंग सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।